हाई फ्रेंड आप सभी का स्वागत है सरकाई जब खबर में दोस्तो बिहार प्लिश ड्रैवर 40 मार्क इंटर्व्यू महासंगराम लेकर आ गए हैं आपके बीच में दोस्तो मंजील अगर पहार है तो हम भी माजी हैं जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नही दोस्तो आईए आप सभी का स्वागत है आज के कलास में अगर आपके अंदर जोस और जुनून है तो 17-22 सीट में एक सीट अपना पका कर ले का है तो आपको मालूम है कि आपका जो हैं इंटर्व्यू से 40 मार्क का कुश्चन रहने वाला है आपको मालूम होगा कि पहला चर एक परन जो है आपका ड्राइब्टेस्ट होने वाला है जिसमें 20 मार्क जीप से 20 मारक कार चलाने से 20 मार्क बस या चलाने से तथा 20 मार का इंटरव्यू मोर्क जाना अधिनियम्न चीन संबंधित दो उसके बाद आपका 20 मार्का इंटर्व्यू होगा गारी के रख रखाव सम्मंधित तथा लुब्रिकेंट कुलेंट के सम्मंधित इंटर्व्यू होगा बने रहेगा वीडियो मां तक अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहें तो चैनल के सब्सक्राइब कर बे में निर्देशित स्रक पर जो है आप गारी चलाते हैं तो आपको रिवर्स गेर लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए इस तरह के क्वेश्चन इंटर्व्यू में आपसे पुछ देगा मानले जिए एक दिसीय स्रक है इस तरह से एक ही दिसा में आप बाहन को ले जा स आप एक प्रिवहन को कैसे पहचान सकते हैं कि यह गारी जो है किस राजी का है यूपी का है जारखंड का है बिहार का है दिल्ली का है हर्याना का है तो कैसे पहचानिएगा उसके जो हम गारी को पहचानेंगे उसके जो है नमर प्लेट से हम जो है उसकारी को पहचानेंगे म लिखा रहता है ऐसं देखते हैं कि आप साम एक वाहन के आगे करें से निकल सकते हैं आप जो है द्यूंत रखिए कभी भी दाइंस सेड्स स्वरीग और हैं आपको जो है को आवर्टेक नहीं करना है ध्यान रखेगा आप जब भी इस बाहन को आगे निकलेगा तो आप आवर्टेक जो है दाएं साट से कीजिएगा नहीं तो एक्सिजेंट हो सकता है अगला कुश्चन देखते हैं कि लर्निंग की बैता जो है कितना महिना का होता है लर्निंग की बैता जो है कितना महिना का होता है तो लर्निंग का बैता जो है आप छो मेना जिस समय आप ड्रैविंग लेसेंस बना रहे थे उस समय जो आपको है लर्नि पर वाहन नहीं चला सकते हैं अगला कुश्चन देखते हैं किस परकार के वाहन को आजाद मार्ग दिया जाना चाहिए फिरी मार्ग दिया जाना चाहिए किस परकार के वाहन को आप जो है इंबुलेंस को इंबुलेंस को जो है तथा अगनी सामक अगनी सामक जो है वाहन होता ह उसको जो आप फिरी मार्ग देना चाहिए जिससे की इंबुलेंस में मरीज है वो समय पे होस्पिटल पहुंच सके जिससे उसका जान बच सके था जहां पर आग लगा है वहां पर फायर वाहन बहुंचे तो वहां पर जल्दी से आग को निप्टारा कर सके आग को मुझा सके अगला कुश्चन देखते हैं अगला कुश्चन कहता है एक बाहन का चालक आगे निकाल सकता है आप पिछले बाले गारी को आप चला रहे है तो आगले बाला गारी को और चला रहा है तो आप जो है इस बाहन से आगे कैसे निकालेंगे जब इस गारी का ड्रैवर आपको इ तरफ से चलाना चाहिए मानली ये नेशनल हैवे है तास्ट हा इसमें ये हुआ आपका बाई तरफ और ये हुआ दाई तरफ आपको किस ओर से चलना चाहिए आ आपको हमेशा बाई तरफ करना सकते हैं ना क्विश्चन देखते हैं कोहरे लेंप का उपयोग किया जाता है कोहरा में जो है धुन्द लगा रहा था उस समय में किस लेंप किस समय जो है लेंप का उपयोग किया जाता है तो तो उस समय जो है धुन्द किस समय जब धुन्द हो कहां सा ज्यादा मात्रम हो तो समय जो कोहरे लेंप का उपयोग किया जाता है अगला कुश्चन देखते हैं कि जेब्रा लाइने क्या है जेब्रा लाइने जो है आप कोचिन दिया रहेगा आच्छा है आपसे पुछ देगा इंटर्व्यू के समय में कि जेब्रा लाइने क्या है जब जेबरा लाइने क्या है जब एक एंबुलेंस आ रहा है सोरी जेबरा लाइने क्या है तो आपसे पूछ देगा जेबरा लाइन क्या है तो जेबरा लाइन जो है पैदल चलने का एक मार्ग होता है उसे हम क्या कहते हैं जेबरा लाइन कहते हैं अगला क्वेशन लाल इंडिकेट लाल इंडिकेट यहां किर्केट लिखा गया है इसको इंडिकेट कर लिजे इंडिकेट इंडिकेटर लाइट जो है इंगित करता है लाल इंडिकेटर लाइट किसलिए दिया जाता है तो लाल इंडिकेटर लाइट जो है वहान को रोकने के लिए दिया जाता है ट्राफिक के समय जो है लाल इंडिकेटर लाइट जो है किसलिए दिया जाता है तो वहान को रोकने के पर्वेस्टाइब करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो आपसे पुछ लेगा इंटर्व्यू के समय की आपको जो है एस्पताल के प्रवेस्टाइब के सामने ngay करना चाहिए जिसे कि आने जा वाले मरीजको दिक्केत हो सकती हैं इसलिए से पार्किंग नहीं करना चाहिए आपको में गेट के सामने आप थोड़ा साइड कटके पार्किंग कर सकते हैं तो आज के वीडियों बस इतना ही दोस्तों अगर यह वीडियों आपको अच्छा लगेते चैनल को सस्काइब करें बेल एकर जरूर दबा दीज आज के वीडियों में बस इतना ही धन्यवाद